नमस्कार दोस्तों, IndianMoney dot com Hindi पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है fayaz. सबसे अच्छे IPO का चुनाव कैसे करें? आईपीओस के बारे में इतना हाइप क्यों आ गया ये आप सोच रहे होंगे। वेल, IPO के बारे में हाइप आने की शुरुआत हुई थी बर्गर किंग के IPO के आने के बाद, जब मतलब मार्केट में एक तरह का नया एक्साइटमेंट आ गया, लोगों को लगा कि यार ये बहुत बढ़िया तरीका है पैसे कमाने का, बर्गर किंग के या किसी भी कंपनी के IPO में आप अप्लाई कर दो और फिर लिस्टिंग गेन्स का फायदा उठा लो और फिर वहां से एग्जिट हो जाओ और फिर पैसे लेके निकल जाओ। लेकिन ये जो तरीका होता है पैसे कमाने का, ये आपको शॉर्टकट पैसा कमाने का तरीका है, जहां पर बहुत लोगों के नुकसान भी हुए हैं। इसके ऊपर हमने एक डिटेल वीडियो बनाया था जहां पर हमने आपको एक बेसिक स्टैटिस्टिक्स बताया था कि मौजूदा कंपनीज जिनके IPO आए हैं पिछले एक दो महीने में, दिसंबर से हमने बात की थी, दिसंबर से लेकर जनवरी तक, उसके आईपीओ ने किस तरह से परफॉर्म किया उसके बारे में हमने एक स्टैटिस्टिक्स बताया था, जो मैं आपको आज के वीडियो में भी दिखाता हूं। तो स्क्रीन की तरफ अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर आपको बेसिकली कुछ एक कंपनीज के नाम दिखेंगे, जिनमें सबसे पहला जो नाम आपको दिखेगा वो है बर्गर किंग के IPO का। तो देखिए बर्गर किंग का IPO का इशू प्राइस था साठ रुपए, लेकिन वहां पर क्लोजिंग प्राइस हो गया ऑलमोस्ट वन थर्टी एट रुपीज, यानी कि आपको लगभग वन थर्टी परसेंट का यहां पर फायदा हुआ था, लिस्टिंग गेन हुआ था। उसी तरह से मिसेस बेक्टर फूड में भी यहां पर ऑलमोस्ट एक सौ छह परसेंट के आसपास का लिस्टिंग गेन हुआ था। फिर कुछ एक कंपनी आई थी एंटनी वेस्ट नाम की, जहां पर भी उनतीस परसेंट के आसपास का लिस्टिंग गेन हो गया था। और फिर बात करें आईआरएफसी की, तो वहां पर लिस्टिंग गेन नहीं हुआ था, लोगों का लॉस हो गया था क्योंकि शेयर थोड़े कम प्राइस में लिस्ट हुआ था, यहां पर minus four point two five two percent के आसपास का लॉस हो गया था। लेकिन फिर Indigo Paint, Home First Financial या फिर स्टोव क्राफ्ट की बात करें तो यहाँ पर ऑलमोस्ट हर एक कंपनी ने आपको लिस्टिंग गेन्स दिए ही हैं। तो इस ट्रेंड को देखते हुए बहुत सारे लोग लिस्टिंग गेन्स की तरफ आकर्षित हो रहे हैं, आईपीओस की तरफ आकर्षित हो रहे हैं, लेकिन ये वेल्थ क्रिएशन के लिए एक अच्छा तरीका नहीं है। अगर आपको वेल्थ बनानी है, संपत्ति बनानी है, अगर आपको अमीर बनना है, मतलब ऐसा कि पुश्तैनी जायदाद आप बना सके अपने आने वाले परिवार के लिए, तो लिस्टिंग गेन्स या IPO में निवेश करने से वो कतई नहीं होने वाला है। आपको कभी भी लॉन्ग टर्म निवेश करने के बारे में सोचना चाहिए। देखिए दुनिया के इतने सारे अरबपति खरबपति बनते हैं, लेकिन वॉरेन बुफे एक ऐसा नाम है जो पिछले कई सालों से पांचवें पोजीशन पर कंसिस्टेंटली बने हुए हैं। बहुत सारे लोग आए गए, बिल गेट्स आए थे नंबर वन की पोजीशन पर, बहुत दिन तक रहे, लेकिन फिर वो पिछड़ गए। फिर जेफ बेजोस आए, वो भी नंबर वन की पोजीशन पर रहे बहुत दिन तक, फिर भी वो और इलॉन मस्क अभी आगे पीछे हो रहे हैं। लेकिन जेफ बेजोस के अलावा अगर बात करूं मैं कोई एक ऐसा नाम जो कि कंसिस्टेंटली वहां पर रहा है, वो है वॉरेन बुफे का, जो कि दुनिया के सबसे बड़े इन्वेस्टर हैं। तो उनका स्ट्रेटेजी ये है कि आप लॉन्ग टर्म निवेशित रहें, तब जाके आप अमीर बन पाएंगे। तो अब बड़ा सवाल ये उठता है कि आप अच्छे IPO का चुनाव कैसे करें। अच्छे IPO का चुनाव करने के लिए आपको कुछ-कुछ चीजों को ध्यान में रखना है। पहली बात तो आपको यह करनी है कि आपको ओवर हाइप्ड शेयर्स से दूर रखना है। अपने आप को ऐसे शेयर से दूर रखना है जिसके बारे में आपने शायद यूट्यूब पे वीडियोस देखे हों, शायद ऐसे शेयर्स जिसके बारे में आपके फेवरेट इन्फ्लुएंसर्स बात कर रहे हैं, क्योंकि ये कई बार पेड प्रमोशंस होते हैं जो कि उस शेयर के प्राइस को ट्रिगर करने के लिए किए जाते हैं। तो उस तरह से आपके भी मतलब आपका मन विचलित हो जाता है, आपको लगता है कि यार यहाँ पर निवेश करना चाहिए, लेकिन यहाँ पर आपको कुछ फायदा होता नहीं है। दूसरी बात यह है कि IPO में अगर आप अप्लाई करने के लिए जा रहे हैं तो अगर आप एक लॉट लेने के बारे में सोच रहे हैं तो एक लॉट आमतौर पर आज की तारीख में लगभग चौदह पंद्रह हजार रुपए के आसपास आ रहा है। लेकिन ये लोगों को पता है कि अगर आपके चांसेस बढ़ाने हैं आपको क्लेम करने के या फिर अपना शेयर खरीदने का, तो आपको कम से कम चार पांच लॉट के लिए अप्लाई करना पड़ता है, तब जाके आपकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है।
तो जब तक ये लिस्ट नहीं होता तब तक आपके इतने पैसे ऑलमोस्ट एक डेढ़ लाख रुपए के आसपास के अमाउंट लॉक हो जाती है लगभग एक हफ्ता दस दिन के लिए। तो वो पैसा अगर आपके हैंड के पास रहेगा, आपके हाथ के पास रहेगा, तो वो पैसा आप इस्तेमाल कर सकते हैं किसी अलग तरह के इन्वेस्टमेंट को करने के लिए। तो इसीलिए आपको ओवर हाइप्ड IPO से दूर रहना चाहिए। दूसरी बात, तीसरी बात यह है कि आपको ऐसे शेयर्स को लेने के बारे में नहीं सोचना चाहिए जो कि लिस्टिंग गेन्स के मतलब बलबूते पर चल रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे कंपनीज ऐसे भी हैं, ऑलमोस्ट 83 कंपनीज ऐसी हैं जो इस साल आने वाली, जिन्होंने शेड्यूल किया है अपना IPO की लिस्टिंग। तो डेफिनेटली आपको इस चीज को ध्यान में रखते हुए लालची नहीं होना है, आपको दिमाग लगाकर समझदारी से निवेश करना चाहिए। मार्केट जब डिप होता है तब निवेश करना चाहिए, लेकिन अगर आप मान लीजिए उस कंपनी में बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड हैं तो IPO एक सही वक्त नहीं होता लॉन्ग टर्म Investing के लिए। आपको कभी भी वो कंपनी का शेयर लिस्ट होने के बाद वेट करना चाहिए कि कब वो कंपनी डिप हो रही है या फिर कब मार्केट क्रैश हो रहा है, और तब जाके आप ज्यादा अच्छे उसके यूनिट्स उठा पाएंगे और ज्यादा फायदा आपको मिलेगा। तीसरी बात मैं अगर बोलूं कि अगर आपको कंपनी के बारे में वाकई में समझना है कि हाँ अच्छी IPO का चुनाव कैसे करें, तो आपको यूट्यूब वीडियोस देखने की बजाय, आर्टिकल्स देखने की बजाय, जो कि काफी हद तक बायस्ड होते हैं, काफी हद तक उसके फेवर में बात करते हैं, क्योंकि कई बार ये पेड होते हैं, तो आपको ये करना चाहिए कि सेबी ने, यानी कि securities exchange board of India ने ये मैंडेटरी किया हुआ है, ये जरूरी किया हुआ है हर एक कंपनी को जो कि अपना IPO लेकर आ रही है कि उनको अपना रेड हेरेड प्रोस्पेक्टस इशू करना पड़ता है। रेड हेडेड प्रोस्पेक्टस बेसिकली एक ऐसी चीज होती है जहां पर कंपनी अपना पूरा कच्चा चिट्ठा आपको बताती है, अपना पूरा रिपोर्ट कार्ड बताती है, उनके सारे फाइनेंशियल परफॉर्मेंसेस बताती है, उनके कंपनी के मिशन क्या है, विजन क्या है, मैनेजमेंट कैसा है, उनके क्या क्या कीर्तिमान है, क्या क्या उन्होंने तीर मतलब चलाए हैं या फिर क्या क्या झंडे गाड़े हैं पिछले कुछ सालों में। तो ये एक बहुत ही डिटेल्ड डॉक्यूमेंट होता है। कई बार ये कंपनी जो होते हैं IPO इशू करने वाले, ये इसको पेपर में पब्लिश करते हैं, लेकिन क्योंकि ये बहुत बड़ा और बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड दिखता है तो हम लोग अवॉइड करते हैं इसको। लेकिन आप ये मत करिए, अगर आपको सबसे अच्छा पिक्चर समझना है, सबसे अच्छे से रीड करना है किसी भी कंपनी के फंडामेंटल्स को, तो ये आपको सबसे ज्यादा क्लियर पिक्चर देगा, क्योंकि कंपनी खुद अपने बारे में आपको बता रही है और यहां पर कंपनी कुछ नंबर्स के साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकती, क्योंकि यहां पर सभी द्वारा गाइडलाइंड होती हैं सब कंपनीज। तो डेफिनेटली आपको ज्यादा बेहतर सीखने को मिलेगा, ज्यादा बेहतर क्लैरिटी आएगी और तब जाके आपको पता चल जाएगा कि हाँ ये वाला अच्छा IPO है कि नहीं है, या फिर मैं कंपनी के लिस्ट होने के बाद, मार्केट डिप होने के बाद उसमें निवेश करना करूंगा अगर, तो वो सही रहेगा या ये सही रहेगा। तो मुझे उम्मीद है कि ये कॉम्प्रहेंसिव वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा, काफ़ी कुछ नया पता चला होगा, क्योंकि मैंने खुद जब रिसर्च कर रहा था तो मुझे भी काफ़ी सारी नई पता, चीज़ें पता चली। और वेल, uh, ऐसे भी मैं सीखते रहता हूँ रोज़, क्योंकि मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है हमारा कंपनी का in house app financial freedom app. वहाँ पर हमने पैंसठ से भी ज़्यादा courses बनाए छह अलग अलग भाषाओं में, जो कि आपको personal finance, career building, farming और Business के बारे में सिखाते हैं। तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, उसको आप तुरंत जाके डाउनलोड करिए। और प्रोमो कोड में अगर आप मेरा नाम डालेंगे F A Y A Z Fayaz लिखेंगे, तो आपको मिलेगा दो हज़ार रुपये तक का स्कॉलरशिप एब्सोल्युटली फ्री। तो ये बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी आपके लिए, अगर आप ज़्यादा बेहतर सीखना चाहते हैं, अगर आप अमीर बनना चाहते हैं, अगर आप सक्सेसफुल बनना चाहते हैं, तो डेफिनेटली ये ऐप आपकी ज़िंदगी बदल देगा। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे आने वाले हर एक नोटिफिकेशन को देख पाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। मेरा नाम है fayaz और आप देख रहे हैं इंडियन मनी डॉट कॉम।